हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मामले को लेकर चोहटन थाना दिकारी रमिश धागा ने बताया कि कजबे के विधाय को वाटसेप पर मैसेज भेज कर साट लाक रुपे की फिरोती आरोपी युवक द्वारा मांगी गई थी वही रुपे पास दिन में नहीं मिलने पर आदामी विधान सबा चुनाओ और दिपावली ना देख पाने की बाद गहते हुए जान से मारने की धमकी दी गई थी बारमेर जिला पुलिस सदीचक द्वाराविशेज टीम का गठन कर आरोपी के तलाश में भेजी गई थी पुलिस ने अजमेर पहुँचकर अजमेर पुलिस की मदद से आरोपी को अजमेर की दरगाह के पास से गिरफतार कर लिया जिसे सोमार को चोहटन पुलिस थाने लाया गया पुश्टास में आरोपी ने विदया काग को धमकी भरा मैसेज भेजना कबूल किया है पुलिस आरोपी से पुश्टास में जुटी है बारमेर से जारूप टीवी की रिपोर्ट